देश के सबसे बड़े सुपरस्टार कहे जाने वाले rajinikanth साहब ने ऐलान किया है कि वे अपनी राजनीतिक पार्टी ला रहे हैं, अध्यात्म के नेतृत्व में अपनी राजनीतिक पार्टी चलाएंगे। ये वीडियो खास तौर से हम इसलिए बना रहे हैं कि विशेषज्ञ, जिन्हें राजनीतिक विशेषज्ञ कहा जाता है, उन्होंने rajinikanth की इस मुहिम को लेकर आखिर क्या कहा है। जी हां, आपको बताएं कि देश के सबसे बड़े superstar rajinikanth अब बहुत जल्द राजनीति में कदम रखने वाले हैं। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए बताया कि वे इकतीस दिसंबर को अपनी राजनीतिक पार्टी का ऐलान कर रहे हैं। rajinikanth के राजनीति में आने की चर्चा काफी दिनों से है। दरअसल तमिलनाडु में अप्रैल मई दो हज़ार इक्कीस में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। rajinikanth इसे आध्यात्मिक राजनीति और बदलाव की राजनीति करने का मंत्र बता रहे हैं। तमिलनाडु में यदि आध्यात्मिक राजनीति के साथ साथ सब कुछ बदलने का राजनीतिक मंत्र काम कर जाता तो rajinikanth अन्ना द्रमुक के संस्थापक एम जी रामचंद्रन उर्फ एम जी आर और पूर्व मुख्यमंत्री जे ललिता के बाद राज्य में राजनीतिक सफलता का स्वाद चखने वाले रुपहले पर्दे के तीसरे स्टार बन जाएंगे। राजनीति में उनका करिश्मा चलेगा या नहीं, ये कुछ हद तक इस बात पर निर्भर करेगा कि वे लोगों के बीच अपनी आध्यात्मिक राजनीति और बदलाव के मंत्र के अलावा अन्य कारकों को कैसे रखेंगे। तमिलनाडु में अप्रैल मई दो हज़ार इक्कीस में विधानसभा चुनाव प्रस्तावित है। अभिनेता के अनुसार आध्यात्मिक राजनीति ईमानदारी, पारदर्शिता और भ्रष्टाचार मुक्त राजनीति है जो सुशासन प्रदान करने के लिए जाति और धर्म की बाधाओं को पार करता है। अपने आप को दिवंगत एमजीआर का बहुत बड़ा फैन कहने वाले rajinikanth ने गरीब और आम आदमी के लाभ के लिए एक अच्छे प्रशासन का आश्वासन देने के लिए कहा है। साल उन्नीस सौ बहत्तर में अन्ना द्रमुक की स्थापना करने से पहले एमजीआर द्रमुक के साथ थे और राजनीति में भी सक्रिय थे। अभिनेता की चुनावी संभावनाओं पर राजनीतिक विशेषज्ञ सुमंत रमन ने कहा है कि इस पर भविष्यवाणी करना बहुत जल्दबाजी होगी कि rajinikanth अपने किन सवालों पर होंगे। जी हां, आपको बताएं कि रमन ने हैरानी जताई है कि सब कुछ बदलने का अर्थ क्या है, उनकी नीति और कार्यक्रम क्या है। उन्होंने कहा कि अभिनेता को इस बात के बारे में विस्तार से बताना चाहिए कि वे उस बदलाव को कैसे आगे बढ़ाएंगे जिसका उन्होंने वादा किया है। उन्होंने कहा कि बहुत सी बातें हैं, जैसे अगर उनकी पार्टी सभी दो सौ चौंतीस सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो उम्मीदवार कौन होंगे या चुनावी गठबंधन की कोई संभावना है या नहीं, इसके बारे में अभी पता नहीं है। उन्होंने कहा है कि rajinikanth को उम्मीदवार के रूप में मैदान में उतारने के लिए विश्वसनीय चेहरों की एक बड़े टीम की आवश्यकता होगी। रमन ने कहा कि rajinikanth प्रभावित करेंगे, लेकिन वास्तव में बड़ा प्रभाव छोड़ने के लिए इस तरह के सवालों के जवाब होने चाहिए। मैं देख सकता हूं कि अन्ना द्रमुक और द्रमुक दोनों ही उनकी राजनीति पारी से परेशान हैं। आध्यात्मिक राजनीति पर उन्होंने कहा कि द्रमुक को इसे घुमाने की कोशिश कर सकती है, लेकिन वे इसके बारे में नकारात्मकता नहीं देखने वाले हैं। जी हां, आपको बताएं कि द्रविड़ विचारक वी एम एस सब गुणराजन ने हालांकि इस पर सहमति नहीं जताई है। उन्होंने कहा कि अभिनेता को तमिलनाडु में राजनीतिक आधार नहीं मिल सकता है, क्योंकि राज्य में न तो अध्यात्म और न ही राष्ट्रवादी राजनीति कभी सफल रही है। फिल्म समीक्षक और राजनीतिक विश्लेषज्ञ एम भारत कुमार ने कहा है कि rajinikanth ने कहा है कि उनकी आध्यात्मिक राजनीति सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार को प्रेरित करेगी और सभी बाधाओं को पार करने का प्रयास होगा। तो इस तरीके से विश्लेषकों ने अपनी अपनी राय दोस्तों rajinikanth की नई पार्टी को लेकर रखी है। वैसे rajinikanth इस देश के सबसे बड़े सुपरस्टार, जिन्हें भगवान भी माना जाता है, कई राज्यों में उनके फैंस उन्हें गॉड कह के बुलाते हैं, वो अब राजनीति करते हुए दिखाई देंगे। आप क्या सोचते हैं? अपनी राय, अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।